तो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक नई एक्साइटिंग वीडियो में। आज की वीडियो में हम फुल इन डेप्थ रिव्यू करने वाले हैं boat enigma का। तो guys let's start the video. Review start करने से पहले मैं कुछ बातें बताना चाहूँगा। गाइस यहाँ पे पिछले वीडियो में काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिया आप लोगों ने, और यार मुझसे पिछले वीडियो में ये जो मिस्टेक हो गया था, एनिग्मा को मैंने एग्निमा बोल दिया था। तो गाइस यहाँ पे मैंने उस कमेंट को जो है पिन कर दिया है पिछले वीडियो में। तो गाइस इस वीडियो में आप देख लेना, मैं यहाँ पे करेक्शन कर लूँगा। तो गाइस यहाँ पे चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। और सबसे पहले हम पहले स्टार्ट करेंगे बिल्ड क्वालिटी से और डिज़ाइन से। हालांकि दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ इस घड़ी के प्राइस की, तो गाइस यहाँ पे तीन हज़ार रुपये में मुझे ये मिला है। boat enigma गाइस काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन है। यहाँ पे दो एक्स्ट्रा स्ट्रैप्स देखने को मिलते हैं आपको यहाँ पे ब्लैक एंड ग्रे कलर में। मेटल बॉडी डिज़ाइन है यहाँ पे। सामने की तरफ 2.5D curved glass के साथ मेटल बॉडी दिया हुआ है। पीछे की तरफ प्लास्टिक यूज़ किया गया। पीछे की तरफ आपको सारे सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ इसका जो स्ट्रैप है वो एक सिलिकॉन रबर वाला स्ट्रैप है। काफ़ी बढ़िया स्ट्रैप लगा है मुझे। और साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ इसके कंफर्ट की, काफ़ी बढ़िया कंफर्ट है, काफ़ी लचीला स्ट्रैप देखने में लगता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और साथ ही साथ ये जो ग्रे वाला स्ट्रैप यहाँ पे फ्री आता है, ये मुझे सबसे बढ़िया कलर लगा है। यहाँ पे काफ़ी डिसेंट कलर है, काफ़ी बढ़िया कलर लगता है। हर एक आपके कपड़े के साथ जो है मैच भी हो जाता है ये कलर। तो गाइस यहाँ पे ये जो स्ट्रैप है काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का लगा है मुझे। और साथ ही साथ यहाँ पे जो इसको अनलॉक करने का तरीका है, जो ये स्विच दिया हुआ है यहाँ पे, ये भी काफ़ी बढ़िया लगा है मुझे। ये जो क्लिप दिया हुआ है ये काफ़ी ईजी है इसको चेंज करना इसके बैंड्स को। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ पीछे की तरफ आपको दो पॉइंट्स देखने को मिल जाएंगे, गोल्डन पॉइंट्स, जहाँ पे जो है आपका चार्जिंग हो जाता है। मैग्नेटिक चार्जर आपको इसके बॉक्स में देखने को मिल जाता है। अगर मैं ओवरऑल इसके बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की बात करूँ तो गाइस तीन हज़ार रुपये में इतना अच्छा बिल्ड क्वालिटी और यहाँ पे जो इतना अच्छा डिस्प्ले का जो आपको साइज़ देखने को मिलता है जो कि है 1.5 इंच, काफ़ी बढ़िया मुझे यहाँ पे लगा है। बाकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी तगड़ा है। मैं यहाँ पे इसको देना चाहूँगा एट आउट ऑफ टेन। काफ़ी बढ़िया बिल्ड क्वालिटी है। तीन हज़ार रुपये में इससे बढ़िया बिल्ड क्वालिटी आपको नहीं मिल सकती। अगर मैं इसकी बिल्ड क्वालिटी को रेट करना चाहूँ तो गाइस यहाँ पे इसको मैं देना चाहूँगा eight out of ten. Metallic body design के साथ साथ यहाँ पे सामने two point five D curve glass देखने को मिलता है। साथ ही साथ इसका स्ट्रैप काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट भी है और आपके हाथों में बिल्कुल भी इरिटेशन नहीं होता इसमें। तो गाइस बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन में काफ़ी बढ़िया लगा मुझे ये वॉच। तो गाइस आगे बढ़ते हैं यहाँ पे डिस्प्ले की तरफ। डिस्प्ले का जैसे कि मैंने आपको बताया 1.5 इंचेस का डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले को मुझे उतना अच्छा टेस्ट करने को नहीं मिला, क्योंकि यार इसमें डिस्प्ले पे जो यूआई है इसका उतना कलरफुल नहीं है। पीछे का बैकग्राउंड ब्लू ही रहता है। आप पीछे का बैकग्राउंड ना ही चेंज कर सकते हैं, ना ही अपना खुद का वॉलपेपर वगैरह जो है अपने खुद के फोटोज़ नहीं रख सकते हैं। साथ ही साथ इसमें जो वॉच फेसेस है वो काफ़ी ज़्यादा कम देखने को मिलता है। और गाइज यहाँ पे ये जो डिस्प्ले है, ये जो एक एलसीडी कलर डिस्प्ले है, काफ़ी बढ़िया ब्राइटनेस के साथ आता है। दिन में भी आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छा आपको जो है ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगा, काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी मिल जाएगी आपको यहाँ पे। बट गाइज यहाँ पे जो कलर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा फेडेड से लगे हैं मुझे सबसे पहले तो। और साथ ही साथ यार इसमें इतने कलर्स है भी नहीं इसके यूआई में कि इसको टेस्ट करें और बताएं कि यार इसमें जो इसके डिस्प्ले में जो है वो कलर्स कैसे आते हैं और साथ ही साथ जो है डे लाइट में कैसे आपको कलर देखने को मिलते हैं। तो गाइस सबसे पहले तो मैं इसको यूआई को ही सबसे पहले घटिया बोलना चाहूँगा, आगे उसके बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पे डिस्प्ले की बात पहले कर लेते हैं, काफ़ी स्मूथ डिस्प्ले है, 2.5D curve glass ऊपर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। काफ़ी स्मूथ डिस्प्ले के साथ साथ यहाँ पे टच जो है वो काफ़ी स्मूथ है। साथ ही साथ यहाँ पे जो आपको ओलियोफोबिक कोटिंग देखने को मिलता है इसके ऊपर वो काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे जो फ़ोन में आपको ओलियोफोबिक कोटिंग देखने को मिलता है उस प्रकार का कुछ यहाँ पे ओलियोफोबिक कोटिंग दिया हुआ है, काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी स्मूथली वर्क कर जाता है। तो गाइस यहाँ पे डिस्प्ले भी काफ़ी बढ़िया दिया गया है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे यूआई एंड एप्लीकेशन की तरफ। यूआई की अगर मैं बात करूँ तो गाइस आपको मैंने बताया यहाँ पे यूआई जो है तीन हज़ार रुपये के अंडर में इतना घटिया यूआई देना सही बात नहीं है। boat में से अगर कोई देख रहा है तो गाइज यहाँ पे जो है आपके यूआई को इम्प्रूव करो। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ एप्लीकेशन की तो गाइज सबसे पहले तो ये बात मुझे समझ में नहीं आई कि इन्होंने जो है इस वॉच के लिए स्पेशली इन्होंने जो है ऐप अलग से डिज़ाइन क्यों किया है और साथ ही साथ इसका जो यूआई है वो ऐप का जो यूआई है वो तो बेकार है ही, आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा उसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग। और साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉच का यूआई भी उतना कुछ खास है नहीं, ज़्यादा कलरफुल भी देखने को नहीं मिलता है, पीछे का बैकग्राउंड आप चेंज नहीं कर सकते सबसे पहली बात। और यहाँ पे आपको आठ वॉच फेसेस इनबिल्ट देखने को मिलते हैं और उसमें से ही जो है आपको इसे यूज़ करना पड़ेगा। साथ ही साथ अगर मैं इसके यूआई के ट्रांजिशंस की बात करूँ तो गाइस यहाँ पे आपको यूआई में पहली बात तो कोई भी एनिमेशन देखने को नहीं मिलता है। पूरा यहाँ पे जो यूआई है वो काफ़ी ज़्यादा स्टैटिक सा लगता है, ऐसा लगता है कि कोई 1500 से 2000 रुपये तक का मैंने यहाँ पे वॉच यूज़ कर रहा हूँ। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ इसमें एनिमेशंस की या फिर ट्रांजिशंस की, एक पेज से दूसरे पेज पे जब जब एनिमेशन होता है तब वो गाइज वो जो है वो काफ़ी स्मूथ नहीं है, ऐसा थोड़ा सा लैगी सा फील होता है। और साथ ही साथ जो है यहाँ पे एक ऐसा लाइन सा आता है, रिफ्रेश स्क्रीन जब रिफ्रेश होता है तब एक ऊपर से एक लाइन सा आता हुआ दिखता है, तो गाइज वो काफ़ी ज़्यादा स्लो लगता है। साथ ही साथ ये जो यूआई की प्रॉब्लम है ये पता नहीं कब इन लोग ठीक करने वाले हैं। और अगर ऐप की बात करूँ, जैसे कि मैंने आपको बताया ऐप भी उतना कुछ खास नहीं है। साथ ही साथ मुझे यहाँ पे एक और प्रॉब्लम आया है, ना ही मेरा यहाँ पे जीपीएस जो है वो सिंक हो पाया है मेरे वॉच के साथ, ना ही मैं इसको यूज़ कर पाया हूँ, ना ही मैं इसको यूज़ कर पाया हूँ जिम के लिए, ना ही मैं इसको यूज़ पर कर पाया हूँ वॉकिंग के लिए, साइकिलिंग के लिए, क्योंकि यार यहाँ पे इसमें इनबिल्ड जीपीएस नहीं मिलता है। इनबिल्ड इनबिल्ड जीपीएस ना होने की वजह से मुझे अपना फ़ोन का जीपीएस यूज़ करना पड़ रहा था। इसी कारण से जो है मैंने अपने फ़ोन के साथ फ़ोन का जीपीएस ऑन रखा था। बट गाइज यहाँ पे एक दो दिन यूज़ करने के बाद मुझे ये पता चला कि गाइज इसमें जो जीपीएस सिंक नहीं हो पा रहा है ऐप के साथ, फ़ोन के साथ बिल्कुल भी सिंक नहीं हो पा रहा है जीपीएस। ये मैंने बिल्कुल भी सब कुछ ट्राई करके देख लिया, यहाँ पे रीसेट करके देख लिया है, टर्न ऑफ करके देख लिया है, boat के साथ यहाँ पे कांटेक्ट किया ट्विटर पे, उन्होंने कुछ रिप्लाई नहीं दिया, एज यूजुअल वो कुछ रिप्लाई देते नहीं है। तो गाइज़ यहाँ पे जो है ये मुझे काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम लगी है, मेरा जो वॉच है वो सिंक नहीं हो पा रहा है, मुझे यहाँ पे लोकेशन शो नहीं शो नहीं हो रहा है, साथ ही साथ वेदर शो नहीं हो रहा है। लोकेशन शो ना होने के वजह से जो है वेदर भी शो नहीं हो रहा है और साथ ही साथ जो आपका वर्कआउट जो ट्रैक होता है, जो मैप पे ट्रैक होता है, वो भी यहाँ पे ना नहीं हो पा रहा है। तो गाइज़ यहाँ पे ये यूआई और ऐप में मुझे ये जो है दिक्कत देखने को मिली है। आगे हम बढ़ते हैं बैटरी लाइफ की तरफ। बैटरी लाइफ की अगर मैं बात करूँ तो गाइज़ इसमें हमें 230 mAh की बैटरी देखने को मिलती है वॉच के अंदर। 230 mAh इस प्राइस पॉइंट में एक काफ़ी बेसिक सा जो है बैटरी है। इस इस प्राइस पॉइंट में आपको देखने को मिल जाएगी सारे वॉचेस में यही 230 mAh की बैटरी। तो गाइस ये जो बैटरी है आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले इसमें देखने को मिलता है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आप ऑन कर सकते हैं सेटिंग्स में जाकर। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले अगर आप ऑन रखते हैं तो गाइस बैटरी लाइफ जो है इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ मुझे ऐसा लगता है तीन दिन का ही मिलने वाला है, क्योंकि यार मैंने जो है जब से इसको बाय किया तब से मैं इसको जो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले करके ही यूज़ कर रहा हूँ। तीन दिन अभी हो गए हैं, ये तीसरा दिन का एंड है, अभी बज रहे हैं रात के बारह। तो गाइज इसको मैं यूज़ कर रहा हूँ, तीन दिन हो गए हैं मुझे इसे यूज़ करते हुए। बैटरी जो है अभी हो गया है डाउन, अभी इसको फुल से फुल वापस चार्ज करना पड़ेगा, अभी बचा है फोर्टीन परसेंट। तो गाइज यहाँ पे जो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले अगर आप ऑन करके रखते हैं तो गाइज मिनिमम बैटरी आपको इसमें देखने को मिलेगा तीन दिन का, और अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑफ रखते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि चार से पाँच दिन तो ये टिक ही जाएगा। तो गाइज यहाँ पे इसको चार्ज करने के लिए एक घंटा लग जाता है। टू थर्टी एम एच के बैटरी को चार्ज करने के लिए एक घंटा लग रहा है। यहाँ पे आपको कोई भी फास्ट चार्जिंग देखने को नहीं मिलता। साथ ही साथ आपको यहाँ पे जो मैग्नेटिक चार्जिंग पोर्ट्स पीछे की तरफ देखने को मिलते हैं, जो कि आपको मैग्नेटिक चार्जर बॉक्स में देख, देखने को मिलता है, उसके साथ ही आपको इसको चार्ज करना है। और गाइज यहाँ पे कंपनी ने ये रिकमेंड किया है कि आप इसे फाइव वॉट के चार्जर से ही चार्ज करें। तो गाइज यहाँ पे जो फाइव वॉट के चार्जर से चार्ज करने वाले जो पार्ट है वो यहाँ पे इसको और स्लो कर देता है, इसी कारण से जो है इसको फुल चार्ज करने में एक घंटा लग जाता है यहाँ पे। तो गाइज यहाँ पे बैटरी लाइफ और बैटरी बैकअप में मैं यहाँ पे देना चाहूँगा इसको सिक्स आउट ऑफ टेन। काफ़ी बेकार लगी है मुझे इसकी बैटरी लाइफ। हालांकि दोस्तों यहाँ पे इसका बैटरी लाइफ और थोड़ा अच्छा हो सकता था अगर इसमें एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता। हालांकि दोस्तों इस प्राइस पॉइंट में एमोलेड डिस्प्ले शायद से कोई नहीं प्रोवाइड कर रहा है, क्योंकि ये मेरा फर्स्ट smart watch है। तो गाइज इतना मुझे एक्सपीरियंस नहीं है स्मार्ट वॉचेस के साथ। तो गाइज यहाँ पे मैं अपने इस तीन चार दिन के एक्सपीरियंस से आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ। तो गाइस यहाँ पे आपको मैं एक्स्ट्रा फीचर्स बता देता हूँ जल्दी से। यहाँ पे आपको सबसे पहले सेंसर्स की बात कर लेते हैं। हार्ट रेट मॉनिटर देखने को मिलता है आपको, S P O two monitor देखने को मिलता है, ब्लड प्रेशर का मॉनिटर आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे जो है आप यहाँ पे कैमरा कंट्रोल कर सकते हैं, वेदर फोरकास्ट देख सकते हैं जो कि मेरा वर्क नहीं कर रहा था। थ्री A T M water resistant है ये वॉच, जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में भी दिखाया था, थ्री A T M water resistant है। डिस्प्ले में आपको जेस्चर कंट्रोल्स देखने को मिलेंगे जो कि काफ़ी बकवास काम करता है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको जो है स्मार्ट नोटिफिकेशंस देखने को मिलेंगे। स्मार्ट नोटिफिकेशंस जो है काफ़ी बढ़िया काम करते हैं। आपको व्हाट्सएप के सारे नोटिफिकेशन इसमें देखने को मिल जाएंगे, इंस्टाग्राम के नोटिफिकेशन, ट्विटर के नोटिफिकेशन आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। आप इसके ऐप में जाके जो है टॉगल कर सकते हैं कौन से ऐप का आपको नोटिफिकेशन चाहिए या नहीं। साथ ही साथ आप यहाँ पे एक्टिविटी ट्रैकिंग कर सकते हैं, ट्वेंटी फोर सेवन आप यहाँ पे एक्टिविटी ट्रैकिंग कर सकते हैं, स्लीप मॉनिटरिंग कर सकते हैं यहाँ पे। साथ ही साथ दोस्तों आप इसमें योगा, साइकिलिंग, रनिंग और इत्यादि काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पे स्पोर्ट्स मोड्स दिए गए हैं, उससे जो आप यहाँ पे इसको मॉनिटर कर सकते हैं। बट गाइज मैं इसे यूज़ नहीं कर पाया हूँ, ना ही इसको मैं जिम में यूज़ कर पाया हूँ, ना ही मैं इसको जो है वॉकिंग के लिए यूज़ कर पाया हूँ, ना ही इसको रनिंग के लिए यूज़ कर पाया हूँ, क्योंकि जो है इसमें जीपीएस वर्क नहीं कर रहा था, जैसे कि मैंने आपको बताया पहले ही। तो गाइज यहाँ पे मैं इसे ये टेस्ट नहीं कर पाया हूँ। और गाइज यहाँ पे आप जो है इसमें कॉल रिसीव नहीं कर सकते, ना ही आप यहाँ पे जो है नोटिफिकेशंस का रिप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे गाइज आपको पाँच हज़ार के अंडर में कोई भी वॉच जो है वो नहीं मिलेगा जिसमें आपको नोटिफिकेशन का रिप्लाई आप कर सकते हैं यहाँ पे। तो गाइज आगे बढ़ते हैं यहाँ पे मेरी वर्डिक्ट के साथ। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस पूरे रिव्यू को समअप करने की, तो गाइज ये जो वॉच है ये मुझे तीन हज़ार रुपये के वर्थ तो नहीं लगा है। बिल्ड क्वालिटी देखकर लगता है कि हाँ भाई तीन हज़ार रुपये का अच्छा लग रहा है देखने में, काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी भी है, मेटल की बिल्ड क्वालिटी है, सिलिकॉन स्ट्रैप आपको एक एक्स्ट्रा देखने को मिलता है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की सिलिकॉन स्ट्रैप है। बाकी सारी चीज़ें भी बढ़िया काम करती है, जैसे ट्रैकिंग वगैरह हो गया, स्लीप ट्रैकिंग, हार्ट मॉनिटरिंग और ब्लड प्रेशर जो है अपना अच्छा मॉनिटर कर लेता है। साथ ही साथ एस पी ओ टू भी अच्छा मॉनिटर कर लेता है। डिटेल्स आपको सब मिल जाते हैं वॉच के अंदर। बट गाइज यहाँ पे जो ये वॉच का सबसे मेन कौन निकल करके ये आता है कि इसका जो यूआई है वो काफ़ी ज़्यादा बेकार है। सबसे पहले तो इसके यूआई को इम्प्रूव करने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। साथ ही साथ इसके जो यूआई के साथ यहाँ पे ऐप का जो सिंक्रोनाइजेशन है वो यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं हो पाता है। ऐप भी यहाँ पे काफ़ी बेकार सा देखने को मिलता है। पहली बात तो मुझे ये बात समझ में नहीं, अगर boat से कोई देख रहा है तो यार इस यहाँ पे मुझे ये चीज़ का आंसर चाहिए कि यार आपने जो है इस वॉच के लिए स्पेशली ऐप अलग से क्यों बनाया है। आपका जो boat प्रो गियर का जो पुराना वाला ऐप था उसको क्यों नहीं आप अलाउ करते हैं इसी के साथ यूज़ करने में। इस वॉच के लिए स्पेशली क्यों एक ऐप बनाया गया है जो कि काफ़ी बेकार सा ऐप लगा है मुझे। तो गाइस ओवरऑल इस वॉच को मैं देना चाहूँगा रेटिंग टेन में से सिक्स आउट ऑफ टेन, क्योंकि यार सबसे पहले तो यार यहाँ पे आज के डेट में यूआई सबसे पहले मैटर करता है। साथ ही साथ यूआई मैटर करने के साथ साथ यहाँ पे जो है जीपीएस वर्क नहीं कर रहा है, क्योंकि यार इसका यूआई ही बेकार है। तो गाइज या इसके यूआई में बग है, इसी कारण से जीपीएस ना ट्रैक हो पा रहा है और ना ही यहाँ पे वॉच जो है वो सिंक हो पा रहा है ऐप के साथ। तो गाइज यहाँ पे जो है ऐप और जो इसके अंदर यूआई है दोनों को भी इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। यही सबसे बड़ा इसका कॉन निकल करके आता है यहाँ पे। इसी कारण से जो है मुझे लगता है कि ये वॉच जो है सेल नहीं हो पाएगा उतना। आ, मैं भी इसको शायद रिटर्न करने वाला हूँ, या फिर देखते हैं क्या करते हैं, इसको शायद गिव अवे कर दूँ या फिर रिटर्न कर दूँ। यहाँ पे मुझे उतना कुछ खास लगा नहीं है। आप मुझे कमेंट्स में लिखकर बता सकते हैं आपको कैसा लगा ये वॉच। तो गाइज इतना ही था इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों नीचे लाइक बटन दबाना मत भूलिएगा और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।